दोस्तों मैं आपका होस्ट और दोस्त रहुल निमेश आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और एक ने वीडियो में आज मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कुछ इस परकार का इमेल किया जिसमें कि उसने बताया कि सर मैंने कुछ मोबाईल लोन एप्लिकेशन से लोन लिया था और वो मोबाईल लोन एप्लिकेशन पुरी तरह से RBI से रिजिस्टर्ड है मैंने पिछले 365 दिन से उनका एक भी रुपिया वापस नहीं किया वापस ना करने का रीजन था मेरे साथ में काफी अभधर भाषा का उप्योग किया गया रिकावरी के लिए काफी डराया गया काफी धमकाया गया मैंने उनको किलिर पॉल दिया था कि भाई जो करना है वो क कर लो मुझे उस ताइम पर ये पता था कि ये mobile loan application कुछ भी नहीं कर पाएगी अगर मैं इसका भुगतान नहीं करता हूं लेकिन आज मेरे पास में पूरी तरह से एक legal notice आया है और वो legal notice पूरी तरीके से जैनुएन है इन्होंने मेरे उपर case कर दिया अब मैं करू तो करू क्य दोस्तों मैंने उस legal notice को देखा तो मैंने उनसे पूछा कि legal notice आपको by post मिला है या फिर कोई आपको whatsapp पर बताया गया है या आपको कोई email किया गया है या आपको किसी और माधियम से legal notice दिया गया है तो उन्होंने मुझे जो legal notice भेजा वो legal notice कुछ इस परकार का था उस legal notice को पूरे तरीके से पैक्ट किया गया था मतलब एक पेपर था उसमें पूरे तरीके से उसको पैक्ट किया गया और पैक करके उनको एक स्क्रिंशोट लेके भेजा गया कि आपका लीगल नोटिस पूरे तरीके से तयार कर दिया गया है अब आपके उपर केस हो जाएगा और आप एक default हैं आपके ऊपर पुरी तरीके से कानूनी कारवाई होगी 100% आपको 2 साल की जेल तो पक्का है अब बिचारा डर गया घबरा गया बहुत mind में tension बन गई तो क्या आपके साथ में ऐसा हो रहा है अगर आपके साथ में ऐसा हो रहा है तो आप पहले तो डरे घबरा है ना बि हमने बुक्तान नहीं करा मारे मान संबान को तुमने चोट पोचा दी कोई दिक्कत नहीं है ठीक अब जो तुमने चोट पोचाई है उसकी तुम भरपाई कर दो और हम तुमें सारा पैसा रिटन कर देंगे जो भी तुमारी वज़ा से हमारी इज्यत बरबाद हुई है जो मैं किलिर ये बात समझा चुका हूँ देखिए अगर आपको कोई भी किसी परकार का कोई लीगल नोटिस मिल जाता है लीगल नोटिस का मतलब ये बिलकुल नहीं है कि आपको जेल हो जाएगी आपके उपर किसी परकार की कोई बहुत बड़ी कारवाई हो जाएगी भाया ल कामने वाला बंदा आपसे लीगल तरीके से बात करना चाह रहा है राइट जब के उपर तम केस किया जाएगा तो से तीन लीगल नोटिस आपको भेजे जाएंगे और अगर आप लीगली तरीके से किसी प्रकार का कोई रेस्पोंस नहीं करते हो उसके बाद में जब जा करके क कहीं केस वगएरा किया जाता है और यह जो छोटी छोटी मोबाईल लून एप्लिकेशन है भले यह आरवे से ओथराइज हैं यह आपको हजार दो हजार रुपे का लोन देती हैं लेकिन यह बहुत सारी ऐसी एप्लिकेशन हैं जो कि अवैट तरीके से काम करती हैं यह लोन भी आपको secure रहना चाहिए, आपको aware रहना चाहिए, कि उपर ये किसी प्रकार की कोई complaint करें, आप इनसे पहले consumer form में पहुंच जाओ और आप इनके उपर case ठोक दो, बाई साब 101% आपको पूरी तरीके से benefit होगा, ये बात आप ध्यान रखेगा, क्योंकि आज की date में मैं किसी application का डाम तो नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन maximum application fraud काम कर रही है, फरजी वाड़ा कर रही है, लोगों को 1000 तो 1000 रुपे का loan दे करके उनसे heavy वसूली करती है, कि हम फला ना कर देंगे, हम ढिका ना कर देंगे, और उनके जो तार है कही ना कही चाइना से जुड़े होते हैं, मै बहुत सारी application आए दिन देखता हूँ, अगर मैं किसी application का नाम लूँगा, तो फट देशी क्या करेगी, वो application मेरे channel पर एक copyright strike मार देगी, बस और इस से ज़्यादा कुछ नहीं करती, हाला कि channel अगर है कि तो कोई अपन को tension नहीं है, channel बहुत है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकि आप कितना हो सके, tension free रहे, ये आपका कुछ नहीं करेगी, simple सी बात है कि ये है, अगर फिर भी ये कुछ करती है, तो भाई, CDC बात है, कर लो भाई, आपके पास में evidence तो है ना, आपके साथ में भी गलत हुआ है, करो भाई, बाई, court में case जाने का मतलब है, कि 20-25 साल तक कुर हो तो सही, भाई, 1000-2000 रुपे तो आज की rate में वकीली ले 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 है, छोटे से काम के लिए भी चले जाओ आप, तो ये तो सिर्फ लोजिक वाली बात है, इन बातों का आप ध्यान लखो, और किसी भी ऐसी application से loan के लिए आविदन मत करो, और जो व्यक्ति, पिछले काफी time से loan ले चुके हैं, ऐसी किसी application से भुकतान ने किया है, उनके mind में किसी परकार की कोई tension बनी हुई है, तो मैं बता रहा हूँ भाई, tension free रहो, किसी व्यक्ति को टैंसर लेने के जोरत नहीं है, किसी व्यक्ति को गवराने के जोरत नहीं है, ये आपका कुछ भी नहीं कर आगे, क्योंकि इनका कामी भाईया फरजी वाड़े का है, जितनी application आपको मिलेगी play store पर, एक तो वो फरजी मिलेगी ज्यादा तर, ठीक है, उन में से कोई registered मिली भी गई, तो भाईया वो भी आज कल फ्रोड काम कर रही है, इनका तो सिर्फ यही काम है, इससे जादा कुछ नहीं है, अब बहुत सारे व्यक्तियों के मन में क्या होता है, कि भाईया ऐसा हो जाएगा हमारे साथ में, वैसा हो जाएगा, अरे भाईया नोटीस ही तो आ रहा, कोई वो थोड़ी ना आ रहा, है, जो कि भाईया भेज दो, तो यह जो application है, अब यही strategy अपना रहे है, photo खी तो लीगल नोटीस भेजद है, हम देख लेंगे जो होगा कानूनी तरीके से, भाईया कोई व्यक्ति डरेगा नहीं, गबराएगा नहीं, निश्चे कर लो, ऐसी application को 60 जवाब देना है, इन्होंने जो लोगों की जिन्दकी परपात कर रखी है, इनको सबक सिखाना है, किसी जो queries है, उनको पूरे तरीके से short out करने का पूरा प्रियास करूँगा, बाई लोग देखो, ना तो मैं कोई legal advisor हूँ, ना मैं कोई financial advisor हूँ, जो भी आपको जानकर देता हूँ, अपनी व्यक्तिकत knowledge के आधार पर देता हूँ, ठीक है, जिसको अच्छी लग रही है, वो यहीं social media account link, जो video के description box में provide करा दी है, आप मेरे सभी social media account पर मुझे follow कर लिजेगा, और मेरा एक telegram पर भी channel है, छोटा सा, जिसका link मैं आपको video के description box में तो दूँगा ही दूँगा, साथ ही pin comment में दे दूँगा, और comment में ज़रूर बताएं, आपकी attention खतम हो गई है, क्या और उस पे number बगरा ही प्रपर होता है, आप e-code download करके उसको पुरह तरीके से check out कर सकते हैं, और एक check bounce का notice होता है, उसको ignore मत करना, जाए किसी का भी हो, बाकि कोई notice आता है, follow, फैक रो, सिद्धी सी बात है